जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी कि ईपीएफओ में भर्ती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है दोस्तों, और इसका ऑनलाइन आवेदन भी स्टार्ट हो गया है। तो दोस्तों, कौन कौन से लोग फॉर्म को फिल कर सकते हैं, क्या एज, सैलरी, सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा, सारा संपूर्ण डिटेल मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। दोस्तों देखिए, ऑल इंडिया के मेल और फीमेल कैंडिडेट इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं दोस्तों, और कोई ज़्यादा पैसा आपको नहीं लगेगा, केवल पच्चीस रुपये आपको फॉर्म फिल करने के लिए यहाँ पे देना होगा। तो दोस्तों आइए डिटेल से इस भर्ती के बारे में हम लोग जानते हैं। इससे पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हो दोस्तों तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा गवर्नमेंट जॉब के इसी प्रकार के मोर अपडेट के लिए। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं। देखिए, यूपीएससी ईपीएफओ ENFORCEMENT OFFICER और ACCOUNT OFFICER यानी कि दो प्रकार के पोस्ट पर वैकेंसी निकली है दोस्तों। एक तो निकला है ENFORCEMENT OFFICER और दूसरा ACCOUNT OFFICER। देखिए, ईपीएफओ जिसे हम लोग हिंदी में कर्मचारी भविष्य निधि संगठन कहते हैं दोस्तों, इसका ऑनलाइन आवेदन देखिए 25 फरवरी से स्टार्ट हो गया है, ठीक है ना। किसी कारण से दोस्तों मैं वीडियो थोड़ा सा लेट से बना रहा हूं, लेकिन 25 फरवरी से इसका ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो गया है और 17 मार्च लास्ट डेट है, ठीक है ना। देखिए, नंबर ऑफ टोटल पोस्ट की बात करेंगे तो 577 है। अब काफ़ी सारे छात्र नंबर ऑफ पोस्ट देख करके ही स्किप कर जाएंगे। देखिए, जहां पे नंबर ऑफ पोस्ट कम रहता है वहां पे कम लोग आवेदन भी करते हैं, तो कंपटीशन कम रहता है। दोस्तों देखिए, अगर एग्जाम की हम लोग बात करेंगे तो इसका जो एग्जाम है वो यूपीएससी कंडक्ट करवाता है, ठीक है ना। यूपीएससी जो है इसका एग्जाम कंडक्ट करवाएगी। देखिए, फीस की बात करेंगे तो जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस के जो कैंडिडेट हैं केवल पच्चीस रुपए देना पड़ेगा फॉर्म के लिए, और उसमें एससी, एसटी और फीमेल कैंडिडेट को कोई पैसा नहीं लगेगा दोस्तों, जीरो रुपए में आप लोग फॉर्म को फिल कर सकते हो, ठीक है। करेक्शन डेट की बात कर लेंगे, अगर मान लीजिए फॉर्म को फिल करते समय कोई मिस्टेक हो गया, कुछ गलती हो गया, तो करेक्शन भी आप लोग कर सकते हो दोस्तों। उसका डेट अट्ठारह मार्च से लेकर के चौबीस मार्च तक दिया गया है, ठीक है। एज लिमिट की बात करेंगे तो 17 मार्च 2023 से एज को काउंट किया जाएगा दोस्तों। मिनिमम क्राइटेरिया यहाँ पे एज का कोई नहीं रखा गया है, लेकिन मैक्सिमम एज की अगर बात करेंगे तो ईओ यानी कि ENFORCEMENT OFFICER और ACCOUNT OFFICER के लिए अगर आप फॉर्म को फिल करते हैं तो उसमें 30 साल होना चाहिए मैक्सिमम एज, और ईपीएफओ के लिए यानी कि कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के लिए अगर मान लीजिए आप अप्लाई करते हैं तो उसमें मैक्सिमम एज 35 साल यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। देखिए, ओबीसी के लिए छूट मिल रहा है तीन साल के लिए, और एससी एसटी कैंडिडेट वाले को भी पाँच साल का यहाँ पे एज में रिलैक्सेशन मिल रहा है। तो दोस्तों पर्याप्त मात्रा में यहाँ पे एज दे रखा है, ठीक है। आप लोग जरूर इस फॉर्म को फिल कीजिएगा, क्योंकि देखिए कोई इसमें पैसा नहीं लग रहा है, केवल पच्चीस रुपये मात्र लग रहे हैं, और ऑल इंडिया के मेल और फीमेल कैंडिडेट इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। आइए जान लेते हैं कि क्या एजुकेशन यहाँ पे मांगा जा रहा है दोस्तों, क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए। तो केवल ग्रेजुएशन यहाँ पे मांगा जा रहा है। बीए, बीएससी, बीकॉम वो फॉर्म को फिल कर सकते हैं दोस्तों, फिल कर सकते हो। और यहाँ पे कोई परसेंटेज का इशू भी नहीं दिया गया है, ठीक है ना, कि इतना परसेंटेज है, कोई लिमिटेशन यहाँ पे नहीं है दोस्तों परसेंटेज का। देखिए, सिलेक्शन प्रोसेस यानी भर्ती प्रक्रिया जानेंगे दोस्तों। रिक्रूटमेंट टेस्ट एंड इंटरव्यू होगा आपका। जो इंटरव्यू आपका होगा वो सौ मार्क्स का होगा। इसमें देखिए सिलेबस भी, रिटन एग्जाम भी आपका होगा दोस्तों। रिटन एग्जाम में कौन कौन से सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा, बस आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, ठीक है। देखिए सैलरी की अगर हम लोग बात करेंगे ना तो सैलरी बहुत अच्छी बात है। देखिए सबसे बड़ी बात इसमें यह है ना, यदि आप लोगों का इसमें अगर हो जाता है ना दोस्तों ईपीएफओ में अगर मान लीजिए आप लोगों का हो जाता है तो इसमें आपको एक अलग से कैबिन दिया जाता है, ठीक है ना।
सरकार की तरफ से एक अलग से कैबिन रहेगा दोस्तों, उसमें बैठ करके अपना ऑफिशियल वर्क करेंगे, यानी कि औरों की तरह नहीं कि सबके साथ में आराम से बैठ के काम करेंगे, ऐसा नहीं है। आपको एक कैबिन अलग से दिया जाएगा, ठीक है ना, उसमें रह करके आप लोगों को यहाँ पे काम करना रहेगा, ऑफिस वर्क रहेगा दोस्तों, ठीक है। उसके अलावा आइए अब जान लेते हैं सैलरी की बात दोस्तों। तो देखिए ईपीएससी के लिए अगर हम बात करेंगे तो इसमें पचासी हज़ार पाँच सौ आठ मंथली सैलरी है दोस्तों, पचासी हज़ार से ज़्यादा सैलरी मंथली का है। उसके बाद ईओ यानी कि ENFORCEMENT OFFICER और ACCOUNT OFFICER के लिए अगर आप लोग अप्लाई करते हो, इसमें अगर होता है तो साठ हज़ार मंथली सैलरी आपको मिलेगी। तो देख रहे हैं ना, सैलरी बिल्कुल ठीक ठाक है दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है सैलरी में। उसके बाद आइए जान लेते हैं वैकेंसी डिटेल के बारे में दोस्तों। तो ईओ यानी कि ENFORCEMENT OFFICER और ACCOUNT OFFICER की अगर हम लोग बात करेंगे तो नंबर ऑफ टोटल सीट 418 है, जिसमें जनरल कैंडिडेट की बात करेंगे तो 208 सीटें हैं, ओबीसी में 78 सीटें हैं, ईडब्ल्यूएस में इक्यावन सीटें हैं, एससी की बात करेंगे तो सत्तावन, एसटी में 28 और पीएच हैंडीकैप वाले के लिए 25 सीटें हैं। टोटल नंबर ऑफ सीट यहाँ पे 418 है ईओ या एओ के लिए, ठीक है। उसके अलावा कर्मचारी भविष्य निधि संगठन की अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो उसमें नंबर ऑफ सीट 159 है, जिसमें कि देखिए यहाँ पे भी कैटेगरी वाइज सीट यहाँ पे दिया गया है दोस्तों। जनरल की बात करेंगे तो अड़सठ सीट है, ओबीसी के लिए अड़तीस सीट है, ईडब्ल्यूएस में 16 सीट है, एससी में 25 सीट है और एसटी में 12 सीटें हैं दोस्तों। पीएच हैंडीकैप की बात करेंगे तो इसमें भी 8 सीटें हैं। इसमें दोस्तों देखिए सिलेबस तो रहेगा ही, यानी कि रिटन एग्जाम तो होगा ही, साथ में आपका इंटरव्यू जो होगा वो 100 अंक का होगा। तो उसमें आपको कैटेगरी वाइज कितने नंबर लाना है ये देख लीजिए, ठीक है ना। जनरल की बात करेंगे दोस्तों तो उनको 50 नंबर लाने जरूरी है 100 में से। ओबीसी की बात करेंगे तो उनको 45 नंबर, एससी एसटी और पीएच हैंडीकैप है दोस्तों तो उनके लिए 40 नंबर है, यानी कि 100 में से आपको इतने नंबर लाने हैं कैटेगरी, तब जाकर के आप लोग इंटरव्यू क्वालिफाई कर पाओ। और बाकी का जो 300 नंबर है दोस्तों, जो बाकी का 300 नंबर है वो होगा आपका सिलेबस में, है ना। तो सिलेबस में किस किस सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछा जाएगा दोस्तों वो पहले देख लीजिए, क्योंकि सिलेबस काफी लॉन्ग था, इसलिए आपको इसके लिए मोबाइल के स्क्रीन पर चलना होगा। ये देखिए दोस्तों, ये कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी कि ईपीएफओ का जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है दोस्तों, इसमें देखिए सारा बेसिक डिटेल जो है इसमें दिया गया है। नंबर ऑफ टोटल पोस्ट कितने हैं, कौन कौन से पोस्ट पे वैकेंसी आई है दोस्तों, और भी बहुत, बहुत कुछ यहाँ पे देखने को आपको मिलेगा। तो दोस्तों देखिए सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि, अ, सिलेबस यहाँ पे क्या रहने वाला है दोस्तों। तो देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे सिलेबस यहाँ पे देखिए खुल गया है। जनरल इंग्लिश से क्वेश्चन पूछा जाएगा, उसके अलावा इंडियन फ्रीडम से स्ट्रगल से क्वेश्चन पूछा जाएगा दोस्तों। उसके अलावा इंडस्ट्रियल से रिलेटेड क्वेश्चन रहेंगे, सोशोलॉजी से क्वेश्चन रहेगा, मैथ रीजनिंग साइंस से क्वेश्चन रहेंगे दोस्तों। उसके अलावा इंडियन कल्चर पॉपुलेशन से क्वेश्चन पूछा जाएगा दोस्तों, पॉलिटी से क्वेश्चन रहेंगे। यानी कि कुल मिला के आप लोग दो, आप लोग दोस्तों देखिए वीडियो को पॉज करके भी आराम से अच्छे से पढ़ लीजिएगा दोस्तों कि कौन कौन से यहाँ पे टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जाएगा, है ना। देखिए पॉपुलेशन से है, इंग्लिश से क्वेश्चन पूछा जाएगा, सोशोलॉजी से क्वेश्चन पूछा जाएगा, उसके अलावा एलिमेंट्री मैथमेटिक्स से क्वेश्चन पूछे जाएंगे दोस्तों। और ये देखिए यहाँ पे, अ, किस किस जोन में जो है वैकेंसी आया है ये भी यहाँ पे दिया गया है दोस्तों। उसके अलावा यहाँ पे आप सारा का सारा बेसिक इन्फॉर्मेशन जो है यहाँ पे प्राप्त कर सकते हो कि किस कैटेगरी में कितने नंबर ऑफ पोस्ट आए हैं, क्वालिफिकेशन यहाँ पे क्या मांगा जा रहा है। जैसा कि मैंने आपको बता ही दिया दोस्तों कि ग्रेजुएशन पास जो है वो कैंडिडेट फॉर्म को फिल कर सकते हैं दोस्तों। तो ए टू जेड सारा का सारा यहाँ पे आप लोगों को बेसिक जानकारी देखने को मिल जाएगा। तो आप लोग वीडियो को पॉज करके भी दोस्तों अच्छे से रीड कर सकते हो नोटिफिकेशन को।
तो जैसा कि दोस्तों आप लोगों ने सिलेबस को देख लिया है, उसमें देखिए math, reasoning, current affairs, GK, computer, polity, उसके अलावा इंडियन इकोनॉमी, इंडियन कल्चर, मतलब काफ़ी सारे टॉपिक से वहाँ पे क्वेश्चन जो है आएंगे दोस्तों आपके एग्जाम में, ठीक है ना। देखिए दो घंटे का समय होगा और निगेटिव मार्किंग भी वहाँ पे है वन बाई थ्री, तो इसमें आपको तुक्का नहीं लगाना है। थोड़ा दोस्तों यूपीएससी क्योंकि एग्जाम कंडक्ट करवाती है दोस्तों, तो ये छोटा मोटा एग्जाम नहीं है, इसी से आपको आइडिया एक लग गया होगा कि छोटा मोटा एग्जाम नहीं है दोस्तों। और सैलरी भी इसमें देख रहे हैं आपको कि कितना अच्छा दिया जा रहा है, है ना। एपीएफसी के लिए पचासी हज़ार से ऊपर, इन्फोर्समेंट ऑफिस और ACCOUNT OFFICER के लिए साठ हज़ार से ऊपर सैलरी है। तो दोस्तों अच्छा खासा सैलरी है। अगर आप लोग मान लीजिए कि प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप लोग जरूर इस फॉर्म को फिल कीजिएगा, क्योंकि कोई ज़्यादा पैसा भी नहीं लग रहा है, मात्र पच्चीस रुपये आपका यहाँ पे लगेगा, ठीक है ना। तो दोस्तों यही सारा सब कुछ जानकारी देना था। वीडियो आपको कैसा लगा? अगर वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पर अगर आप लोग नए हो दोस्तों तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा इसी प्रकार के गवर्नमेंट जॉब के मोर अपडेट के लिए। इस भर्ती के रिगार्डिंग अगर आपका कोई भी सवाल हो दोस्तों तो आपके लिए कमेंट सेक्शन खुला है, आप लोग पूछ सकते हो। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।